झारखंड की सबसे रहस्यमयी जगहें जिनके रहस्य जानकर वैज्ञानिक पागल हो गए। नंबर एक, पद्मा फोर्ट। हजारीबाग से लगभग 22 किलोमीटर दूर मौजूद यह किला अपने अंदर कई प्राचीन भारत के रहस्य समेटे हुए है। इस किले में प्राचीन भारत की नक्काशी देखने को मिलती है। भले ही आज यह अपनी सुंदरता खोता जा रहा हो, लेकिन एक समय पर यह किला वाकई में काफी खूबसूरत था। पद्मा किला रामगढ़ के राजा का किला था, जिसने इस किले के अंदर बहुत सारी सुरंगें बनवाई थीं, जिनमें काफी सारा सोना भी छुपाया था, जो बाद में निकाल भी लिया। लेकिन आज भी लोगों का मानना है कि इस किले में खजाना छुपा है। हालाँकि उस खजाने को आज तक कोई खोज नहीं सका है। इसके अलावा भी इस किले में कई ऐसे रहस्य हैं जो लोगों को हैरत में डालते हैं। नंबर दो, पारसनाथ माउंटेन। यह झारखंड का सबसे ऊँचा पहाड़ है, जिसकी ऊंचाई 1350 मीटर है। इस पहाड़ पर जैन धर्म के लोगों का एक प्रमुख तीर्थ स्थल है, जहाँ जैन धर्म के लोग आते हैं। इस तीर्थ स्थल का अस्तित्व जैन धर्म की उत्पत्ति से ही है और यही वजह है कि यह झारखंड के सबसे मशहूर जगहों में से भी है। पारसनाथ पहाड़ कई ऐतिहासिक घटनाओं का भी साक्षी रहा है और यहाँ कई ऐसे रहस्य दफन हैं जिनके बारे में शायद ही कोई जानता हो। लोगों ने यहाँ पर रहस्यमयी घटनाएँ भी नोटिस की हैं, जिस वजह से इसे सबसे रहस्यमयी जगहों में से एक माना जाता है। नंबर तीन, देवरी मंदिर। देवरी मंदिर झारखंड के सबसे मशहूर मंदिरों में से एक है, जो काफी रहस्यमयी भी है। इस मंदिर का सबसे बड़ा रहस्य इसका निर्माण है। इसका निर्माण किसने और कब करवाया, इसके बारे में लोगों में हमेशा बहस चलती रहती है। कुछ लोगों का मानना है कि इसका निर्माण मुंडा राजा केरा ने युद्ध में हारने के बाद करवाया था और मंदिर का निर्माण करवाने के बाद उसको अपना राज्य वापस मिल गया था। लेकिन कुछ लोग इस बात को नहीं मानते। यह मंदिर काफी चमत्कारी भी माना जाता है और महेंद्र सिंह धोनी जैसे बड़े-बड़े सेलिब्रिटी भी यहां पर आते हैं। नंबर चार, तुम्हारा घाटी। झारखंड की यह घाटी दुनिया भर के वैज्ञानिकों के लिए बड़ा रहस्य बनी हुई है। कहा जाता है कि यह घाटी दुनिया से दो साल आगे है, क्योंकि यहां पर पहुंचते ही आपके फोन का टाइम दो साल आगे हो जाता है। नेट बिल्कुल भी नहीं चलता और गाड़ियों की लाइट भी गड़बड़ करना शुरू कर देती है और यहां पर कई सारी रहस्यमयी घटनाएँ भी होने लगती हैं। नंबर पांच, चंद्रधाम। झारखंड के टंडवा जिले के चंद्रधाम को देखकर आप हैरान रह जाएँगे। यहाँ एक बड़ा सूर्य मंदिर है जिसमें लोगों की भीड़ लगती है और यह मंदिर काफी रहस्यमयी भी है। पर इस मंदिर के पास ही में पत्थरों को चीरता नदी का पानी बहुत ही शानदार है, जिसकी वजह से पत्थरों का आकार अजीब हो चुका है।
पत्थरों के बीच बनी इस खाई को देखने भी हजारों लोग आते हैं। इसके अलावा इन पत्थरों पर कई आकृतियां भी बनी हुई हैं जिनका रहस्य कोई नहीं जानता। और यह भी हैरानी की बात है कि इन पत्थरों का शेप ऐसा कैसे हुआ। नंबर छह, झिरी लेक। रांची से कुछ किलोमीटर की दूरी पर स्थित यह लेक झारखंड की सबसे खूबसूरत जगहों में से एक है, जहां बहुत ही कम लोग आते हैं।